नमस्कार साथियों, misal academy के ऑनलाइन करंट की क्लास में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, आज 5 जून है और 5 जून के जितने करंट अफेयर्स होते हैं हम लोग उनको देखेंगे और केवल उन्हीं करंट अफेयर्स को देखेंगे जो आपके लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हों। फालतू की एक भी प्रश्न नहीं देखेंगे हम लोग। तो चलिए आज का हम लोग पहला प्रश्न शुरू करते हैं। आप लोगों ने इसके बारे में पेपर में, टीवी में देखा भी होगा, मोबाइल पे भी काफ़ी चर्चा में रहा है, ये खबर चर्चा में रही है फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, तो आप इसको याद रखिएगा। गर्भवती हाथी के, गर्भवती हथिनी के मौत के कारण केरल की कौन सी नदी चर्चा में रही? ये आपके सामने चार ऑप्शन हैं, A B C D. Beliyar है, सुलियार है, पेरियार है और मलमपुझा नदी है। ये चार नदियां केरला की हैं और आपको इसमें मारना होगा ऑप्शन ए, बेलियार नदी। अब ये साथियों चर्चा में क्यों रही? क्योंकि आपको पता है कि जो हाथी मरी है वो बहुत ही दुखद परिस्थितियों में मरी है, बेहद दुखद। आप सुनेंगे तो आपको अचरज होगा। लोगों ने उसको कुछ भोजन खिलाया और भोजन में रख दिया पटाखा, छोटा सा बम, और जब हाथी खाई उस भोजन को या खाद्य पदार्थ को जो भी रहा होगा उसके साथ, तो वो हाथी के मुंह में दग गया और दग गया तो हाथी का पूरा जो जबड़ा होता है सब क्षतिग्रस्त हो गया। साथियों, ये भारतीय इतिहास में अब क्या कहा जाए, भारतीय सभ्यता और संस्कृति पे बहुत बड़ा कलंक है, बहुत बड़ा धब्बा है। जहाँ पर हम लोग देखते हैं नदियों को देवी की तरह पूजते हैं, हाथी को गणेश जी के रूप में मानते हैं, यहाँ तक कि मूस को भी गणेश जी की सवारी मानते हैं। मतलब प्रकृति में पत्थर पूजने जैसी तक की हमारी प्रथा रही है। लेकिन हम लोग कितने निर्मम हो चुके हैं कि एक हाथी के साथ इतना बड़ा मजाक किए, और वो गर्भवती हाथी थी। जब उसका फेफड़ा, मतलब जब उसका जबड़ा क्षतिग्रस्त हो गया, खून से लथपथ हो गया, वो कुछ खाने में असमर्थ हो गई, तो इसी बेलियार नदी में जा कर के वह घुस गई और दो तीन दिन तक उसी में रही और अंततोगत्वा साथियों उसकी मौत हो गई। तो ये बहुत बड़ी खबर है, भारत में बहुत बड़ी खबर है। और आपको पता है कि हाथी अब विलुप्त प्राय श्रेणी में आ रहा है, विलुप्त प्राय श्रेणी में आ रहा है, तो ये आप याद रखिएगा। और आज का प्रश्न हम इसी से जुड़ा हुआ प्रश्न आपको दे रहे हैं कि प्रोजेक्ट हाथी की शुरुआत, प्रोजेक्ट एलिफेंट कब शुरू हुई थी? फिर से सुनिए, प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत किस सन में हुई थी? तो आज का पहला प्रश्न आपसे जुड़ा हुआ रहेगा। और ये करंट भी है, ये पर्यावरण भी है। आगे आने वाला एग्जाम चाहे टेट हो, चाहे सुपर टेट हो, चाहे कोई भी परीक्षा हो, उसमें आने की पूरी पूरी संभावना इसकी रहेगी। चलिए हम लोग अगला प्रश्न लेते हैं।
विदेश से वापस लौट रहे कुशल श्रमिकों का सदुपयोग करने के लिए भारत सरकार ने कौन सी पहल की है? साथियों, आपको पता है कि वंदे भारत, वंदे भारत जो योजना चलाई है भारत सरकार ने, एक अभियान चलाया है, उसके तहत विदेश में रह रहे श्रमिकों को एरोप्लेन के माध्यम से वापस लाया जा रहा है। तो जाहिर सी बात है विदेश में जो अच्छे श्रमिक होते हैं लगभग वही जाते हैं, तो इन श्रमिकों को यहाँ पे लाया जाएगा और इसमें उत्तर होगा स्वदेश। तो स्वदेश नामक एक पहल की गई है, एक पोर्टल लॉन्च किया जाए जा रहा है, जिसमें उनके जितने उनके जितने क्षमताएँ होंगी, उनके अंदर जितनी कुशलता होगी, सबका एक डाटा तैयार किया जाएगा और तैयार करके भारत में जितनी कंपनियाँ होंगी, चाहे वो विदेश की हों चाहे भारत की हों, उन कंपनियों में इनको प्लेसमेंट दिलवाने की व्यवस्था की जाएगी। तो ये भी इम्पोर्टेंट है। अगला स्वदेश याद रखिएगा, स्वदेश इंग्लिश वाला भी स्वदेश चाहे हिंदी वाला, लेकिन इंग्लिश में चूंकि इंग्लिश में ही लॉन्च हुई है तो स्वदेश इंग्लिश में ही आप लिखिएगा। तो चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। आज आज पाँच जून है। पाँच जून को आपको पता है विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। तो विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो यह पाँच जून को मनाया जाता है। इसके संबंध में थोड़ा सा हम लोग एक दो मिनट की चर्चा विशेष कर लें, क्योंकि साथियों पर्यावरण दिवस आखिर मनाया ही क्यों जाता है? साथियों पर्यावरण दिवस इसलिए मनाया जाता है कि पर्यावरण को सुरक्षित रखने की जिम्मेदारी, बनाने और बिगाड़ने की जिम्मेदारी हमारी और आपकी है। पाँच जून के दिन लोग एकत्र होकर के इस बात का एहसास करते हैं कि हमने क्या खोया, क्या पाया, कितना वृक्ष लगाया और कितना कटाई किया, कितने जानवर मारे गए, कि मतलब जैव विविधता का कितना क्षरण हुआ। बहुत सारी बातें इसमें चर्चा में होती हैं और लगभग विश्व के सारे देश इसमें भाग लेते हैं। और यदि इसकी शुरुआत की हम लोग बात करें तो आपको पता है कि 1972 में, आप याद करिए, आपने पढ़ा होगा पर्यावरण, पर्यावरण पढ़े होंगे तो आपने पढ़ा होगा कि 1972 में स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में संयुक्त राष्ट्र महासभा की एक बैठक हुई थी। उसी में यूनेप, UNEP की शुरुआत भी हुई थी, यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम। उसी समय यह निर्णय लिया गया कि 5 जून को ही हम लोग पर्यावरण दिवस मनाएंगे। पर्यावरण के बारे में पूरा विश्व एकत्र होकर के अपना अपना विचार साझा करेगा, अपना अपना अनुभव साझा करेगा। तो निर्णय तो ले लिया गया उन्नीस सौ बहत्तर में, लेकिन एक बार प्रश्न आ चुका है कि पहली बार पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? तो यह 5 जून 1974 को मनाया गया था। ये TET, super TET, C TET जो लोग दे रहे हैं उनके लिए भी वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आ, उस उनमें तो 30 प्रश्न ही आता है, 30 प्रश्न आता है पर्यावरण से। तो ये करंट का प्रश्न भी है, पर्यावरण का प्रश्न भी है, और अभी जो कोरोना महामारी आई है, टिड्डियों का हमला हुआ है, विशेष प्रकार की जो ये देख रहे हैं आप तरह तरह का चक्रवाती तूफान आ रहा है, तो प्रकृति ने कहर बरपाना शुरू कर दिया है। प्रकृति कहर बरपा रही है, आप देख रहे हैं बारिश इतने पहले से हो रही है और कंटिन्यू मौसम ख़राब चल रहा है। तो ये हमको और आपको जल्द से जल्द सुधरना होगा साथियों, नहीं तो धरती से मानव इतिहास बन जाएगा। कभी फिर खुदाई होगी तो ये होगा कि मोबाइल वाली आधुनिक सभ्यता कभी यहाँ रहा करती थी, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता, मेसो मेसोपोटामिया की सभ्यता, दजला फरात की सभ्यता के साथ हुआ था। वैसे ही हम लोगों की जो आने वाली आगे पीढ़ियाँ होंगी वो पढ़ेंगी कि कोई आ, ऐसा पदार्थ मिला है कि जो मोबाइल की तरह लग रहा है, ये लोग एक दूसरे के दूर बैठ के बातें करते रहे होंगे। तो निश्चित रूप से एक दिन ये आ जाएगा अगर हम लोग नहीं चेते तो, क्योंकि आप देख रहे हैं कोरोना क्या है। कोरोना ना तो दिखता है, ना तो आप महसूस कर सकते हैं, ना तो उसको छू सकते हैं, ना तो मार सकते हैं। बताइए, एक अज्ञात है, अदृश्य है, अमहसूसनीय है, और वो आकर के पूरे विश्व को एक मतलब चार दीवारी के अंदर बंद कर दिया है। तो साथियों, ये सब प्रकृति अनुभव करवा रही है कि विनाश होने वाला है, आप लोग चेत जाइए, लेकिन हम लोग नहीं चेत रहे हैं। यही सारी चर्चाएं पर्यावरण दिवस के अंतर्गत की जाती हैं। और इसके बारे में थोड़ा सा आप जान लीजिए कि ये जो 5 जून को मनाया गया, इसकी थीम बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी थीम थी जैव विविधता उत्सव। 2020 की जो थीम रखी गई है वो जैव विविधता उत्सव रखी गई है। और 2019 की थीम क्या थी, एक बार आप इसको देखिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि 2019 में पर्यावरण दिवस की थीम क्या थी। इस बार की तो है जैव विविधता उत्सव, अगली बार की, सॉरी पिछली बार की क्या थी। तो इतनी बातें आप जैव विविधता के बारे में देख लिए हैं। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये भी पर्यावरण से भी जुड़ा हुआ है और करंट अफेयर्स भी है। कोलकाता बंदरगाह का नया नाम क्या हो गया है? ये नाम रख दिया गया, काफ़ी दिन से चर्चा में था, रखने का प्रयास किया जा रहा था। तो आपके सामने चार ऑप्शन है।
श्यामा प्रसाद मुखर्जी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, अटल बिहारी वाजपेयी और सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो इसमें होगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो इसमें तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी, एक बार आप याद करिए, सुपर टेट में यही प्रश्न आया था कि जो गुजरात में कांदला बंदरगाह है उसका नाम क्या कर दिया है। आप पेपर उठा के देखिएगा, तो ये आप याद कर लीजिएगा। ऐसी चीज़ें, ये चूँकि बहुत बड़ी चीज़ होती है, बहुत बड़े वकील रहे हैं, समाजसेवी रहे हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी, तो इनके नाम पे रखा गया है और आरएसएस से संबंधित रहे हैं, भाजपा, वर्तमान में भाजपा सरकार है। तो ये आप एक बात जानिएगा कि कोलकाता बंदरगाह भारत का सबसे पुराना बंदरगाह है। दूसरी चीज़, यही एक बंदरगाह बड़ा बंदरगाह है जो कि नदी, जो कि नदी पे स्थित है, समुद्र पे स्थित नहीं है, नदी पर स्थित है। तो आप हमें उस नदी का नाम बताइएगा जिस नदी के किनारे कोलकाता बंदरगाह स्थित है। कोलकाता बंदरगाह किस नदी के किनारे स्थित है, आप कमेंट बॉक्स में हमको बताइएगा। और हम बता रहे हैं, आप गूगल पे जा कर के सर्च कर लिया करिए। जो मैं प्रश्न पूछा करूं, मान लो याद नहीं है तो गूगल पे जाके आप सर्च करेंगे तो आपको नदी का नाम निकल कर निकल करके आएगा कि हुगली नदी। तो ठीक है, आप हुगली नदी कहाँ से निकली, कैसे निकली, आप इन चीज़ों के बारे में जान जाएंगे। और कभी-कभी प्रश्न वहीं से पूछ लेता है, तो एक प्रश्न पढ़ के आपको चार पांच प्रश्नों की जानकारी होगी। तो आज का हमारा प्रश्न है, कोलकाता बंदरगाह किस नदी के किनारे स्थित है और कोलकाता बंदरगाह का क्या नाम रख दिया गया है, तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी रख दिया गया है। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। और पश्चिम बंगाल प्रायः चर्चा में रहता है ममता दीदी के चलते, तो थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा इसको। पांचवा प्रश्न और आखिरी प्रश्न आज का है, आई कांट ब्रीथ नारा किस देश में तहलका मचा रखा है? आई कांट ब्रीथ का मतलब होता है कि मैं सांस नहीं ले पा रहा हूँ। ये कहाँ तहलका मचाया हुआ है, तो ये आप जान ही रहे होंगे कि ये अमेरिका में तहलका मचा रहा है, क्योंकि यहाँ पर एक गोरे पुलिस के द्वारा एक जॉर्ज लॉयड नामक एक इंसान थे, उनके गले पर घुटना रख दिया गया था, उनको गिरा के, जो एक अश्वेत इंसान थे, उनको रोड पर कार के बगल में गिराया गया और एक पुलिस के द्वारा उनके गले पर घुटना रख दिया गया, पैर रख के रख कर चार पाँच मिनट तक बैठा रहा वो पुलिस वाला, और जो जॉर्ज लॉयड थे, फ्लॉयड थे, वो ये कहते रहे कि मैं सांस नहीं ले पा रहा हूँ, मैं सांस नहीं ले पा रहा हूँ, और अंत में उनकी मौत हो गई। तो उसी के विरोध में वहाँ पर बहुत भयंकर, बहुत भयंकर आंदोलन चल रहा है, बहुत भयंकर आंदोलन चल रहा है, जो कि डेढ़ सौ से ज़्यादा शहरों में फैल चुका है। सेना लगाई जा चुकी है, सेना ने कुछ लोगों को मार भी दिया है, और उस लोग यहाँ तक कह रहे हैं कि उस आंदोलन को भड़काने में चाइना का हाथ है। तो बहुत सारी बातें इसमें हो रही हैं, तो आप ये नारा भी याद रखिएगा, आई कांट ब्रीथ, या इसका हिंदी होता है मैं सांस नहीं ले पा रहा हूँ। तो आप याद रखिएगा, अमेरिका का है ये, और किस लिए है तो आपको पता है। तो आज हम लोगों ने इतने प्रश्न देख लिए और आज का हम लोग सवाल देख लेते हैं। आज का सवाल, ग्राम पंचायतों के पास कितने विषय होते हैं? ग्राम पंचायतों के पास कितने विषय होते हैं ये आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में। ग्राम पंचायत का एक प्रश्न हमने कल भी पूछा था और आज भी पूछ रहे हैं। ग्राम पंचायत से जुड़े हुए चार पांच प्रश्न जो भी हैं वो क्लियर करने के पश्चात ही हम किसी अन्य क्षेत्र से सवाल पूछेंगे और दो तीन सवाल तो हम पहले भी पूछ चुके हैं। सारे सवाल का उत्तर आप अवश्य दीजिएगा। और फिर से कह रहे हैं, पर्यावरण बचाने का प्रयास करिए। अगर आपके पास थोड़ी सी ज़मीन है तो प्रयास करिए कि एक वृक्ष दो वृक्ष लगाने का प्रयास करिए। पानी का कम से कम दुरुपयोग करिए, पॉलीथीन का इस्तेमाल बहुत कम करिए। आप कल्पना करिए कि हम और आप सुधरेंगे तभी जग सुधरेगा। ये बहुत पुराना नारा है, हम सुधरेंगे जग सुधरेगा, हम बदलेंगे जग बदलेगा। तो बदलने की शुरुआत करिए, बदलने की शुरुआत करिए और नवनिर्माण, एक नए न, मतलब नवनिर्माण की तरफ बढ़िए कि जो ये सब प्रॉब्लम आ रही है वो सब ना आए। तो साथियों ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। पढ़ते रहिए। नमस्कार, जय हिंद।